नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का pathfinder पर दोस्तों आज की इस class में environment one year current affairs के सेट 5 को आपके सामने लेकर करके आया हूँ और इसी में हम species in news की चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और most likely आखरी class रहेगी species in news पर और इसकी बाद हम बागी topics को भी देखना दीरे-दीरे करके शुरू करेंगे तो मेरा नाम किंजल चाजरी है अगर आप तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाईए जाके सब्सक्राइब कीजिए इसके सिवा आप मुझसे मेरे क्योंकि आप एक सालिया उससे अधिक सब्सक्राइब प्लस आईकने क्या तो आईए पहला दोस्तों देखते हैं यह है डुगॉंग conservation reserve ने मिलनाडउ गवर्मेंट्च आप किया है और यहाँ अग्यांग ब्लाते हैं आप मुझे left है जिसमें से डेड़ सो तो पाग में मिलते हैं और गल्फ अफ मनार में मिलते हैं तमिलनाडू में तो अगर दुबांग की बात करें दोस्तों तो आई उसीन स्टेटस क्या है वल्नरेबल है यह याद रखिएगा डुबांग गर आप देखे तो इंडिया में एंडेमिक नह रहते हैं क्यों क्योंकि कोरल रीव के पास में इनको सी ग्रास मिलता है देख रहें आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कैसे सी ग्रास को चर रहा है डुगॉंग तो डुगॉंग सी ग्रास खाता है जो कि कोरल रीव के पास कासी extensive आपको ग्रास इस प्रकार के देखते हैं जहां तक बात है दोस्तों, यह only existing species है, herby war mammal की, herby war है, याद रखिएगा, UPSC में पूछा है, और entirely sea में ही रहता है, पानी में, नदी के पानी में नहीं रहता है, समुद्री पानी में रहता है, इसके सिवा, आप देखें, भारत में तो Gulf of Mannar में मिलता है, पाग बे में मिलता है, Gulf of Kutch में मिलता है, और अंडमान निकोबार आइलेंट में भी मिलता है, क्या करेंगे, सब कुछ, जितना भी information है, याद रखिएगा, UPSC का favorite januar है ये, इसके सिवा दोस्तों, अगर आप serenian species है, डुगॉंग भी IUCN में vulnerable है, इसके सिवा आप अगर देखें, तो अन्य प्रकार के भी, इसी species के जानवर serenian अगर आप देखें, तो डुगॉंग जैसा मैंने बताया, इसके सिवा अन्य हो जाते हैं दोस्तों, इसके सिवा अन्य हो जाते हैं दोस्तों, जो कि यहाँ पर exist करता था, यह आप देख सकते हैं यहाँ पर, और सिर्वो क्या हो गया, extinct हो गया, तो polar waters, और सब polar waters में थंडे पानी में देखने मिलता था, अब देख सकते हैं, अब यह exist नहीं करता है, bearing straight में, इसके सिवा अभी extinct हो चुका है, इसके सिवा आप देखें, तो west Indian मानाथीज भी आप देख सकते हैं, यह समुदर में यहाँ भी tropical waters में रहता है, South America के पास में, इसके सिवा आप देख सकते हैं, west African मानाथीज भी है दोस्तों, and amazonian मानाथीज भी है, जो कि आप देखें, तो मीठे पानी में रहने में सक्षम है, west African मानाथीज भी अगर आप देखें, मीठे और खारे पानी में रहने में सक्षम है, अपने यहां क्या मिलता है दोस्तों, अपने यहां मिलता है डुगांग, यह आपको क्या करना है, याद रखना है, इन सबसे अगर आप देखें तो डुगांग को बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है, बॉटम ट्रॉलिंग क्या होता है, इस प्रकार से बूट चलती है, पत्थर बंधा होता है, और बॉटम को स्क्राप करते हुए, जो कुछ भी मिलता, ऐसा स्पिशीज को कैप्चर करता हुआ है, चला जाता है, चलिए, नेक्स देखते हैं तो इससे कोरल रीज के जो बेंड्स हैं, वो डिस्ट्रॉई हो रहे हैं, अगर मैं सही कह रहा हूं, तो मुझे बताईएगा, अगर आप केरला से आते हैं, तो आप मुझे बहतर बता पाएंगे, लेकिन इड़्ुकी डिस्ट्रिक्ट है, इतना दो वक्ता है, इसका नाम किसके उपर रखा गया, यह बड़ा इंपोर्टेंट है, क्रिप्टो कारिय मुथूवरियाना, यह इसका नाम रखा गया है, दोस्तों मुथूवर ट्राइब के उपर, जो कि इसी आलाखे में रहते हैं, रिसर्चर से स्पीशीज के सामने आए, जब यह वेस्टन घाट्स में, इन्नमिक एंट सिटेंट स्पीशीज को पढ़ रहे थे, तो यह रहा है उसका तस्वीर क्रिप्टो कारिया मुथू वरियाना का, तो जिब जीनस किया है इसका दोस्तों क्रिप्टो कारिया है, यह साड़े 300 एवरग्रीन स्पीशीज को इंक्लूड करता है, यह वाइडली डिस्ट्रिब्यूटेड है साउथ अमेरिका में, साउथ आफ्रिका में, मेडगासकर में, एशिया में, औस्ट्रेलिया में, ओशियानिया में, यह करीबन 10-15 मीटर की हाइट तक गेन कर लेता है, इसके सिवा आप देखें, तो इसमें क्रिप्टो कारिया यह यह प्लांट है, और इसमें आप देख सकते हैं, यह लग जैसे सेव लगे हों इसमें, इसको चिलियन एकॉन कहते हैं, इसके बहुत ब्रॉड लीव्स नहीं, बीच-बीच के कुछ लीव्स आपको देखने मिलते हैं, मुथूवर ट्राइब के बारे में भी जान लेते हैं, एसका नाम रखा गया है, मुथूवर या मुथूवरन ट्राइब के ऊपर, तो पीपल को डिपोस किया गया, तो ये किरला माइगरेट कर गए, और साथ में अपने साथ रीगल फैमली के इमेजेज, जो रॉयल फैमली थी, उसकी इमेजेज लेके वापस आये थे, ये तमिल की ही एक डायलेक्ट बोलते हैं, मेट्री लीनियल क्लान है, इसके सिवा आप द दोस्ते एक माइक्रो स्नेल स्पिशी की डिसकोवरी हुई है, इसका नाम है जियोरी सा मॉसमाइनिस, एंड ये मॉसमाई, जो की एक लाइन स्टोन केव है मेगालिया में, वहाँ पे डिसकोवर किया गया है, 1851 में जियोरी सिया सरीता, जो की इसी जीनस का एक मेंबर है, वो फाइंड किया गया था, और मॉसमाई वैली में ही इसको फाइंड किया गया था, कहाँ पे दोस्तों, चेरा पुंजी में, मिगालिया में है, एक स्टर अफ साल पहले, इसी जीनस का और एक स्पिशी डिसकोवर हुआ था, और अब और एक नया आया है, जीयोरी सिया के बारे में जाने, तो दोस्तों, दो मिलिबीटर से भी कम इनकी साइज होती है, डिसकोवरी अगर आप देखे तो निपु कुमार दास, एने अर्विंद, जो की बैंगलरू बेस अशोका ट्रस्ट फॉर रिसर्च एन एकोलोजी एंड इन्वायर्मेंट, अट्रे, उनके हैं, और इसका नाम रखा गया है, मौसमाई लाइंस्टोन केव के ऊपर, अशोका ट्रस्ट आप देख सकते हैं, इसका लोगों भी दे दिया है, मौसमाई केव, दोस्तों, मैं भी बच्पन में गया हूँ, और उसी केव में जाके मेरा एक दाज भी तूटा था, तो मैंने यूनीक इन्वाइमेंट है, यूकि यूनीक फॉनल डाइवर्सिटी को हारबर करती है, तो बहुत सिंसिटिव है, इन्वाइमेंटल कंडिशन्स को लेके लेकिन यहाँ पर अन्थ्रोपोजनिक अक्टिविटी बढ़ती जा रही है, मेरे जैसे टूरिस्ट रहाँ बहुत अन्थ्रोपोजनिक अक्टिविटी कितनी ज्यादा होगी, माइनिंग भी हो रही है, केव टूरिजम बहुत होता है वहाँ पे, और इस वज़े से जो एनिमल्स वहाँ पर रहते हैं, उन पर नेगेटिव इंपक होता है, उसका यूनीक इन्वाइमेंट कही ना कही डामेज हो रहा है, जब इस केव में जाते हैं, मुझे आज भी याद है, साथ साल का होंगा, मैं साथ-ाठ साल का होंगा, तो एक टॉर्च बड़ा सा देते हैं, और उसके साथ हम जाते हैं अंदर देखने, तो वो जो आठिवीशल लाइट हैं, और वहाँ पे जो सिमिंट किया गया है, मेगालिया में, और भी हो सकता है, स्पिशीज आने वाले दिनों में हम डिस्कवर करें, मौसमाई केव क्या है, दोस्तो लाइंस्टोन केव है, चेरा पुंजी से 4 किलोमेटर दूर इस्ट खासी हिल डिस्ट्रिक्ट में है, मौसमाई केव 1195 मीटर की हाइट पे लोकेट नेक्स दोस्तों एक है, न्यूज में ब्लाक टाइगर, ब्लाक टाइगर जो की बस सिमली पाल में पाया जाता है, तस्वीर में भी आप देख सकते हैं, तो स्टडी ने फाइन किया है कि आखिर का ये टाइगर काले कैसे पढ़ गए है, तो उनको ये डार्क स्ट्राइप प पेंट किया दा केरला में, तो क्लीम अब आये थे, म्यानमार से भी 1913 में, चायना में 1950 से, और फिर फाइनली 1993 में, लेकिन अब तक ये कहानी थी, लेकिन जब कन्फरमेशन होता है, 1993 में एक ब्लाक टाइगर के स्किन को कन्फिस्केट किया जाता है, और दिल्ली के नाशनल म Museum of Natural History में आज भी ये डिस्प्लेड है, इसको और अब तक नहीं मालूम ये कहां से आया था, इसके सिवा आप कैमरा ट्रैप भी आ चुका है, सिमली पाल में अगर आप देखें, तो आठ में से तीन टाइगर ब्लाक है, तो ऐसा क्यों हुआ है दोस्तों, तो ये रेर कलर वे है, चैन्नई के अन्ना जॉलोजिकल पार्क में भी है, आप देख रेहें हैं यहाँ तो रात में ढुंणना अतना असान नहीं होता है, तो hunters उसको hunt नहीं कर पा रहे हैं तो इस वज़े से वहां कि जो tiger से वहां पर evolutionary trait देखने मिल रहा है जो कि वो कुछ darker in color हो रहे हैं कुछ वैसे ही जैसे कल मैंने आपको बताया था हाथियों के बारे में आफरिका की जो female हाथी है उनमें अब दाद गायब होने शुरू हो रहे हैं तो कुछ वैसा evolutionary trait देखने मिला है तो यह researchers जो है दोस्तों National Center for Biological Sciences से हैं उनका कहना है कि जो rare mutation है genes का यह q-od tactic gene में हुआ है अब बस क्यों समझिएगा इसके सिवा यह genetic mutation है यह simlepal में देखने मिल रहा है 60% of simlepal के tiger अगर आप देखें तो उनमें यह gene देखने मिलता है और यह चिंता का विशह है इसलिए दोस्तों क्योंकि यह जो simlepal के tiger वो in breeding कर रहे हैं तो genetic mixing नहीं हो रही है तो यही gene बार-बार dominant करता जा रहा है और जो नए tiger के बच्चे हो रहे हैं उनमें भी यह gene काफी dominant निकल रहा है और उनमें भी black color का इस प्रकार का skin देखने मिल रहा है जिंता का भी विशह है दोनों तरीके से क्योंकि hunting के वज़े से हो रहा है और दूसरे तरफ आप देखें तो in breeding भी यह प्रूव कर रही है उन टाइगर्स में हो रही है यहने genetic mixing हो नहीं रही है genetic diversity नहीं है याद कीजिए environment basic जब पढ़ाया था तो बायो diversity में genetic diversity कितने important होती है बताया था तो इसलिए genetic diversity यहाँ पे देखने नहीं मिल रही है नेक्स दोफ तो घोल फिश कुछ मचवारे करोड़ पती बन गए कैसे तो आये सुनते हैं तो फिशर मेरे दोस्तों चंदरकान तरे पाल घर से आते हैं उन्होंने 157 घोल फिश को पकड़ा है और इनको जब बिडिंग हुई तो 1.33 क्रोर में यूपी और बिहार से आए ट्रेडर उसमें बेचा है तो क्या है यह गोल फिश दोस्तों ब्लाक स्पॉटेड क्रोकर फिश जो की पैसिफिक रीजन में देखने बिलती है साइंटिफिक नेम इसका प्रोटोनीबिया डाइक इसको हाट और गोल्ड कहा जाता है क्योंकि यह अगर आप देखें तो इसको खाते हैं उनमें कुछ मेडिसिनल प्रोपर्टीज होती है और कई मेडिसिन बनाने में इसके हाट का इस्तमाल होता है और इस वज़े से इसकी कीमत बड़ी जादा है कहा मिलता है पूरे के पूर क्यों है दोस्तों एक तो कारण की टेस्ट इस अशिया में बड़ा मतलब है इसके सिवह यहां पर जन्र डिवाइड भी है इस मचली में क्यों क्यों कि जो मेल फिश होती है वह बड़ी मांगी होता है कि पहसे की से और अनुसार इसकी कीमत है तो यह तो हाट ही और सा इसका निर्भर करता है क्योंकि कितना बड़ा इसका internal organ है क्या size है उसकी उसके अनुसार इसकी कीमत तैय की जाती है तो highest grade fish अगर आप देखे तो Singapore, Malaysia, Indonesia, Hong Kong, Japan export किये जाते हैं uses क्या है दोस्तों इसका हर part का इस्तेमाल करते हैं fin का इस्तेमाल किया जाता है उसे soluble stitches बनाते हैं सब कुछ इन से मिलता है इसके सिवा collagen and elastin synthesis भी बनाने में काम आता है तो जो skin में wrinkles आते हैं वो इसका इस्तेमाल कीजिए इससे जो collagen बन रहा है और से अब जवान हो सकते हैं ओमेगा 3 IQ बढ़ाता है इंफेंट में regular basis पे अगर इनको खिलाया जाए तो brain cells का growth होता है तो यह सारी चीते इससे associated है जिस वज़े से एतनी महंगी हो रही है population decline क्यों हो रही है दोस्तों तो marine pollution हो रहा है बहुत से decline हो रही है जिस वज़े से फिशर में अगर आप देखे तो rarely यह क्या दुख भोल फिश पकड़ पाते हैं बहुत रहर होता है कि आपके नेट में तो से ज्यादा गोल फिश पकड़े गए पालगर के मच्वारे के द्वारा वह मतलब बहुत ही रेयर फिनॉमेना है बस ब इसको एशियन बफेलो भी कहते हैं इसका इंडेंजर है यह बोवाइन है दोस्तों इंडिन सब्कॉंटिनेंट एंड साउथीस एश्या में देखने मिलता है ग्लोबल पॉपिलेशन अगर आप देखे तो विश्व में साड़े तीन हजार कड़ीब 3400 जिसमें से 3100 बस भार में उद्दांटी सितानदी जैसा मैंने बताया वहाँ पर देखने मिलते हैं तो आप देख सिरके दोस्तों इंडियन वाटर बफेलों का प्रिजेंट रेंज बहुत लिमिटेट रहे कि आए बस अरुनाचल प्रदेश मियानमार वाले इलाके में मोस्तली रहते हैं इसके सि इनबरीडिंग हो रही है तो जिनेटिक डिसॉडर हो रहा है डिमेस्टिक बफिलोवाले डिजीज़े इन में भी आ रही है इसके सिवा आप देखें तो इस ब्रीड की जो पपिलेशन है वो कम होती जा रही है चतितिज गड़की बात करें तो माविस्ट अटएक का भी ढर रहता है तो इंद्रावती में conservation efforts जो डालनी चाहिए थी हमें करनी चाहिए थी उस intensity से हम नहीं कर पा रहे हैं तो conservation center अगर आप देखें उधंटी सिता नदी attack भी किया गया था मौईस के द्वारा कुछ दिन पहले तो वह भी एक समस्या है इसके सिवा एंड कई उन्होंने वहां पे इंक्लोजर्स भी आग लगवा दिये थे चाहिए दोस्तों एक वाइल्ड बुफेलो का क्लोन जो की नाशनल डिरी रिसर्च इंसिट्यूट करनाल के द्वारा बनवाया गया था मतलब हुआ यह था दोस्तों की राइपुर में और फिर उसको ल लंगवाए गये थे और अब तक ब्रीडिंग एज तक पहुंचे नहीं है तो भी समस्या है और जहां तक बात है इस क्लोन की यह रही उसकी तस्वीर तो इसके बारे में कहा जाता है कि यह क्लोन वाइट बॉफेलो भोलके यह देसी बैस दे दिया तो कुछ घरबढ हो गया है ऐसे एलिगेशन भी लगाए जा रहे हैं तो तस्वीर उसी की है आप भी अंदाजा लगा सकते हैं यह अपना देसी भैस है या फिर वाइड बॉफेलो है यह ज्यूरी के लिए उपन है जले नेक्स देखते हैं दोस्तों न्यू कैस्केट फ्रॉक स्पिशी इसकवर इसा होता है क्योंकि वाटरफॉल वगेरा में या फिर हिल्स्ट्रीम में पहाडी नदियों में देखने मिलते हैं इनकी अगर हम बात करें न्यू स्पिशी आदी कास्केट जो कि इडिन्टिफाई किया गया है इसका नाम रखा गया है दोस्तों अपने यूनीक कॉलिंग प और इसके आएक बड़ास के अपको नोर्ती इस्ति इंडिया में नंडिया में नेपाल में भुतान में चैना में इंडो जो सब्सक्राइबगे दिखञा है नोर्थ इंहीं को पहले इंबोर इलस्ते विनाम से जाना जयता था है तो ऑए रचलों नाम याद रखने में भी असानी होती है तो आप सब जानते हैं शिलॉंग मिगालिया के अगर आप देखे तो यह तबर्बन लाइंग वेक बलते हैं और इनकी जो पॉपिलेशन है दोस्तों यह अगर आप देखे तो इस्ट सियांग लोवर दिबांग वाईली डिस्टिक्ट में भी देखने मिलती है अधीज अगर आप देखे तो केन और बैंबू आइटम से समान बनाने में किये जाते हैं अरान इंकी घंटिंग फेस्टिवल है शिकार किया कुछती है और वैसे भी एक व्यक्ति को मालूम होना चाहिए हमारे नौर्टीस इंडिया में क्या हो रहा है एक चीद आपको मालूम होने चाहिए नेक्स दोस्तों देख लेते हैं तो हमें लगता है कि और एक स्पिशीज पे और एक टॉपिक करना पड़ेगा और एक क्लास र सब्सक्रिप्शन मिलेगा यदि आपको दो साल में मन मुताजिक रिजल्ट नहीं मिलता है तो वनियर सब्सक्रिप्शन हो सब्सक्रिप्शन अपको लेना पड़ेगा शर्फ रहे हैं तो इससे आपको टेंडियरण इंटर्शिप मिलती है इसके सिवा दोस्तों आप अगर देख तो पंगरा तारीक को रखने वाले याने की परसों को होगा इसका फाइदा जरुपर 930-1130 इंडिया में कई शहरों में करवाया जा रहा है ऑफ-लाइन ऑन-लाइन तो है ऑफ-लाइन आप देख सकते हैं दिली सब्सक्रिप्षन अंसर्श्यपेश के साथ जो प्लाइज सब्सक्रिप्षन दोस्तों इसकी साली कीमत है 467-9041 रुपीज जब आप प्लेज़ कीमत कीमत है रहे चुका है आप दिख सकते हैं और नया भी इंवाइमेंट जिग्रसी के प्लस पोर साते रहेंगे इसके सवाई युट्वेशी के बैच है दोस्तों यह सबस्क्रिप्शन को देख सकते हैं महीं 18 से स्टार्ट होने वाले हैं जल्दी से प्राइस के पहले आप सीड्स कर सकत है अनका अगर आप देखें तो इंडिया के बेस्ट जिकेटर से ऑप्शनल सब्जेक्ट आप बदल सकते हैं क्योंकि बहुत सारे ऑप्शनल का बस्केट आपको मिलता है और से लर्निंग की डेली आंसर राइटिंग प्राक्टिस है साथ-साथ आपको प्रिंटेट कॉम्रि प्रिंग